आज इस वीडियो में हम लोग गेंज फ्रॉम ट्रेट को डिसकेस करेंगे यानि जब कोई दो कंट्री इंटरनेशनल ट्रेट करती हैं तो किस तरह से वो फाइदा उठाती हैं उससे यानि जब वो ट्रेट नहीं कर रही थी तब क्या हाला थे और जब वो ट्रेट करने लगी तो कितने हाला थे इंप्रूव हुए हुए या नहीं हुए इस बात पर आज डिसकेस हम करेंगे शुरू करने से पहले मैं बताओं कि यह का जो वीडियो का जो स्टेडी मिटेरियल है वो मैंने स्टेडी स्मार्ट की वैब साइट से लिया है ज तोफियं बाटा करते थे कि तुम्हें ये वाली पसंद ओड़ी है लो दोनों को वो पसंद आरे है मुझे ये वाली पसंद नहीं थी, उसको वो पसंद थी, मुझे ये चेंज की, दोनों फाइदे में रहे, ठीक है, हर इनसान ने किया होगा, इसी तरीख ऐसे country trade करती है, क्योंकि उनको अपने citizens को better off करना होता है, उनने देखना होता है किस तरह से हमारी जो country है, वो trade से economic benefit होता है, total नहीं किसाब total export हमारा इतना है, या total import नहीं, जो हमारा net economic benefit होता है, वो ही हमारा gains कहलाता है, अब मालिये कि एक country है, वो self sufficient है, वो कह रही है किसाब मैं सब कुछ produce कर सकती हूँ, तो काफी problematic चीज है, नहीं कर सकती है, अब इंडिया का है किसाब मैं जितनी petrol की मु produce कर सकता हूँ, तो ये ममकिन नहीं है, ठीक है, अगर उसको ऐसा करना होगा तो मशकिल काम है, कुछ जगहँ पर कुछ चीज़ें नाममकिन भी है, या तो उसको करना होगा किसाब, वो सारी रिसोर्स को बाढ़ दे, इतनी रिसोर्स को बाढ़ दे, तब वो करेगा, उससे कि नहीं हो पाएगी दूसर फारिये मैं को और प्राइट साभ यह नहीं करें एक आधर तरीका यह है जिस में आप जो चीज चीज नहीं हो सकते यह नहीं कर निए इस इसको आप import कर लिए और trading जो है वो यही access आपको दे देती है आपके पास diverse selection होता है goods and services का क्यों क्योंकि आप किसी एक चीज़ के अंदर specialized होते हैं दूसरी country किसी दूसरी product के अंदर specialized होती है वो country वो बनाए जिसमें वो specialized है आप वो बनाए जिसमें आप है फिर दोनों एक दूसरे के साथ trade करने यानि goods की exchange करने इससे दोनों countries better off हो जाती है दोनों countries को फाइदा होता है इसी benefit को इसी फाइदे को gains from trade कहते हैं अब देखें यह जो gains from trade है इसका हम idea अगर लें तो यह दो तरह का होता है एक तो होता है एस्टेटिग गेंज और दूसरा होता है डाइनेमिक गेम ठीक है यह दो तरह के gains होते हैं एक होता है inshtetet ready gains और एक उताहए डाइनमिक, स्टेटिक गेंस कौन सा होता है, जिससे के सोशल वैलफेर इंक्रीज होता है, यरि पीपल का जो सोशल वैलफेर है वो इंक्रीज होता है, यानी जब हम अपनी प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रेंटियर से बियोंड जाकर कंजीum करने लगते है अगर हम यहां कंजियूम कर रहें तो प्यास पर रहें यहां यहां अगर हम यहां कंजियूम करने लगे इतना यह प्रोड़क्ट इतना यह प्रोड़क्ट उस केस में हम कहते हैं कि हमें गेन हुआ यह इस्टेटिक गेंज कहलाता है समझ में हारी अचा ऐसी होता ही डाइनमिक डाइनमिक गेंज जो होता है वो कब होता है जब आपकी नेशन की एकॉनोमी ग्रोय डवलप कर रही होती है faster than without trade यानि हम ये मान के चलें कि हमारी कंट्री पहले कि हमारी एकॉनमी पहले कितनी growth कर रही थी और trade के बाद जो growth होती है वो पहले वाली growth से तेज होती है उसको हम लोग dynamic gains कहते हैं और इसके अंदर जाहर वो क्या होता है trade increase होता है किसी भी nation का जिससे nation की income और productive capabilities बढ़ती है specialization की वजह से क्योंकि जब हम trade शुरू करते हैं तो हम किसी एक product में specialize होते हैं हम उसी पर ज्यादा देते हैं क्योंकि हम वो export करना होता है उससे हमारा production बढ़ जाता है ठीक है और पहले वो चीज़ नहीं होती तो यानि trade जो है वो आपको ज्यादा मौकर देता है कि आप ज्यादा save करें और है इसके calculation की देखते हम कैसे करते हैं table के जरीए फिर उसको हम समझेंगे कि trade opportunity cause क्या है trade से पहले country के क्या हाल आते हैं फिर trade के बाद तो इसको हम लेकिंग measuring gains from trade measuring gains from trade ठीक है इसके बतर क्या हम देखेंगे how much a country gains when they engage in international trade जब कोई भी country international trade में engage करती है तो कितना gain उसको होता है कितना फाइदा उसको होता है इसको measure करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा हमें ये बात समझनी होगी कि कोई भी country सारा कुछ produce नहीं कर सकती उसके अंदर specialization होता है किसी एक product के अंदर हम example लेके चले एक country दस product में भी specialized होती है हम मानके चलते हैं कि हर country हर product में specialized नहीं होती और ये बात सही है है उसके climate change है जोहराफी है natural resources है इस इस्टाइबलिश्मेंट of infrastructure है जापान का infrastructure बहुत सपोर्ट करता है electronics product को वहां पर वो ज्यादा होते हैं ठीक है तो जब एक country better होती है in the production of one good तो उसको हम कहते है comparative advantages पड़ा होगा हमने इस पर separate video बनाई है comparative advantage यानि एक country जब दूसरी country से बहतर एक production को produce कर सीवती है वह comparative advantage होती है यानि उसकी जो production efficiency होती है वो हम opportunity cost से measure करते हैं इसको आप हम समझेंगे कि किस तरह से हम यह tip है किस तरह से हम advantage comparative advantage मैं detail में नहीं जा रहा हूं सिर्फ यह बता रहा हूं कि एक country की opportunity cost दो product बना रही है opportunity cost अगर दूसरी country से एक product के production में कम है तो वह comparative advantage होगी वह उस चीज़ को produce करेगी और betterly produce कर सकती है और दोनों country उस हाल में advantageous हो सकते हैं और दूसरा आपने पढ़ा होगा absolute advantage absolute advantage भी आपने पढ़ा होगा है ना यह क्या चीज़ है जब दो country है उनमें इंपूट से में technology इंपूट सेम है इंपूट सेम है टेकनोलोजी इंफरेस्टर किसी भी वज़ा से यह country एक country जो है वो ज्यादा produce कर पा रही है बी country के बनिस्बत तो इस case में हम जब सेम इंपूट से लेकर एक country ज्यादा produce कर other country ठीक है same level of resources होने चाहिए अब माल लीजे दो country trade कर रही है ठीक है तो सबसे पहले वो देखेंगी कि हमने दो product लिए हैं हम किस product में advantageous है opportunity cost हारी कम है और किसमें हमारी opportunity cost ज्यादा हो रही है जो इसकी कम होगी वो उस प्रोड़क्ट को बनाएगा अब suppose कर लेजिए दो country है एक nation A है उसकी goods A में opportunity cost कम है और दूसरी की product B में opportunity cost कम है तो country A जिसमें उसकी कम है उसको produce करेगी और जो भी बना रही उसको import करेंगे इस तरीखे से वो product को एक दूसरी का बैटे उसको supply करेंगे exchange करेंगे और दोनों better off होंगे दोनों को फायदा होगा क्यूंकि इस case में दोनों का production maximize करेगा और दोनों फिर भी सारी production को यानि सारी goods and services को use कर रहे होंगे अब यह समझने के लिए किस तरह से benefit को increase करता है उसके लिए जब दौनर ट्रेट में इंगेज हो जाते हैं उसके लिए हम फिर उसका formula देखेंगे और देखेंगे किस तरह से opportunity cost को हम calculate करते हैं गेंज फ्रॉम ट्रेट फॉर्मूला गेंज फ्रॉम ट्रेट फॉर्मूला बहुत सिंपल है हम किस तरह से opportunity cost को calculate करेंगे और जिस से हम ये बता पाएंगे कि किस कौन सी country किस product में advantages है दूसरी फिर हम क्या करेंगे price set एक policy ते करेंगे हम क्या trading policy है उसमें हम price set करेंगे कि दोनों के price क्या है और उसके बाद दोनों last में दोनों उस product को एक दूसरे को देंगे और अपनी production capability से आगे जाकर consume करेंगे इसके लिए हम एक example ले रहे हैं कि suppose कर लीजे country A है country A खाली A रिखाओ मैं आप पूरा लिखिए के जब लिखे country A और एक country B है यह दो countries है ठीक है यह दोनों countries जो है वो heads बना रही है यानि दोनों country heads को consume करती है और pair of shoes heads और pair of shoes ठीक है यह दोनों countries ले रही है अब हम मानके चलते एक्जामपल ले रहे हैं कि साथ country A जो है वो max जितनी भी उसके पास resources है उसमां maximum 50 heads को produce कर सकती है या 25 pair of shoes को इसी तरह से जो country B है वो maximum 30 heads को produce कर सकती है या 45 pair of shoes जो उनके पास amount बचा हुआ है उसमें अब हम देखेंगे के heads और shoes की opportunity cost क्या होती है उसके लिए हमें देखना होगा कि किसी भी एक head पर one pair of shoes कितने आ रहे है या एक head अगर हम ले तो shoes कितने आ रहे है और दूसरी तरफ अगर एक pair of shoes ले तो उस पर head कितना आ रहा है इन दोनों चीजों को हम कैसे करेंगे हम उसमें पर देखेंगे divide करके यह ही उसका formula होता है यानि हम country A को अगर हम आभी calculate कर रहे हैं एक अगर हम country करें country A की तो हम क्या कहेंगे हम simply कहेंगे कि divide the number of shoes by number of heads यह हम क्या कर रहे हैं यह हम देख रहे हैं कि how many head cost each nation to produce one pair of shoe यानि एक pair of shoe बनाने के लिए बनाने के लिए हमें कितने head क को sacrifice करना होगा वाइस वर्सा हम दूसरे को देखेंगे तो सबसे पहले क्या दें हम opportunity cost of heads लेंगी opportunity cost of heads मैं इस तरह से लिए रहा हूं country A का चलना आई है ठीक है कितने है यह 25 shoes हैं और 50 heads कितना आ गया यह है है ना हाफ और 0.5 कि ठीक है यहाँ पर अच्छा यह तो head के निकल के आई शू की क्या होगी शू की क्या होगी इसको opposite कर देंगे हम 50 divided by 25 फिफ्टी डिवाइड बाई 25 आ रही यह बात समझ में और इसी तरह से हम भी को भी करेंगे बी को कीजिए तो उसका क्या आ जाएगा 1.5 और यह आ जाएगा 0.67 ठीक है यह जिस तरह क्या exactly सीधर अभी को कीजिए तो यह आ जाएगा अब इसकी हम एक टेबल बनाएं वह क्या होगी इसी कि हम अगर नीचे बना लें इसी पर लिख देते हैं हम यह पर ठीक है क्योंकि हमारी opportunity cost तो निकल आई है तो यह opportunity cost और हैट्स की कितनी निकल कर आई थी 0.5 और शूस की कितनी निकल कर आई थी टू कंट्री बी के लिए कितनी निकल कर आई है 1.5 और यह 0.67 के लिए रहे समझ में आ रही है इसमें क्या पता चल रहा है अब इसको समझ यह कि अगर country ए शू बनाएगी तो उसको दो शू बनाने के लिए हाफ हैट सेक्रिफाइज एक शू बनाने के लिए हाफ हैट को सेक्रिफाइज करना होगा इसी तरह अगर country भी जो है वो एक हैट बनाएगी तो उसको 0.67 शूस को सेक्रिफाइज करना होगा इसका मतलब क्या हुआ country A has a comparative advantage in heads क्योंकि उसको है दो हैट बनाने के लिए सिर्फ इतना ही सेक्रिफाइज करना होगा जबके अगर country B इसको बनाएगी तो एक जोड़ी भी नहीं बनेगा और इतने सारे हैट को सेक्रिफाइज करना होगा तो जो country A है वो heads के अंदर comparative advantageous हो गई इसी तरीके से अगर आप B को लीजे तो B जो है वो यह नहीं कर पा रही है लेकिन B अगर शू को produce करेगी तो उसको शू produce करने के लिए सिर्फ इतना सा ही sacrifice करना होगा तो यह शू जो है बी की तरह पाता है तो हम हम इस example से यह समझे के country A जो है वो comparative advantageous in the production of heads and country B comparative advantageous in the production of shoes ठीक है इसको सही से पूरा समझने के लिए एक पूरी हम table बनाते हैं जिसमें हम पूरा देखेंगे के before trade before trade क्या situation थी और after trade क्या situation इसके लिए complete एक table बनानी होगी तो मैं वह पहले table बना लेता हूं फिर हम शुरू करते हैं ठीक है कि जब यह production and consumption without trade यानि अपनी country जो है वो self sufficient है खुद produce कर रही है खुद consume कर रही है उस वक्त country A जो है वो 40 heads and 5 shoes produce कर रहा था और country B 10 heads and 30 shoes यह country B है और यह country A है ठीक है अब यह देखिए कि उस वक्त हमने opportunity cost मैंने यहां लिख लिया है table में होनी नहीं चाहिए यह लेकिन मैंने क्यूंके समझाने में आसानी रहे हमने opportunity cost लिख लिए 0.5 और 2 1.5 और 0.6 वह वाली opportunity cost मैंने यहां पर उताली है यह before trade का है कि इतना consume कर रहे हैं और इतना ही produce कर रहे हैं produce कर रहे हैं और consume कर रहे हैं ठीक है अब यह दिमाग में लाते हैं कि साहब हम जो है वो international trade हम trade करेंगे एक दूसरे से अब जब यह trade करेंगे त हैं अपने वो अलग हैं international market में क्या produce करेंगे अब जब यह country A हमाले लिए हैट के price set कर रही है तो country A कहेगी कि मेरे price जिस price पे मैं इसको बेचूंगी वो हर हाल में 0.5 से ज्यादा होने चाहिए क्यों 0.5 मेरी opportunity cost है इतने में तुम्हें भी बना लूंगा country A कहेगी कि 0.5 में तो मैं खुद ही बना लूंगा अगर मैं इतने ही price पे बेचू हैट तो इतने पे तो मैं खुद भी बना सकता हूँ तो मुझे हर हाल में इससे ज्यादा price चाहिए ताकि मुझे फाइदा हो कि यह मेरी opportunity cost है मुझे उससे जादा बाहर से मिल ला है तो मैं क्यों बना हूँ ब इससे मुझे कम मिलेगी तो मैं बेचूँगा यानि 1.5 से कम होनी चाहिए 0.5 से ज्यादा तो सपोस्स कर लेते हैं हम के इन दोनों के बीच में एक बीच का रास्ता निकला उन्हों नहीं कहा कि ठीक है हम दोनों के prices को सेम माल लेते हैं जो हमारे heads head के price है वही shoes के price है यहां म इंटरनेशनल ट्रेड के हिसाब से अब मुझे मालूम है कि country A जो है वो comparative advantageous है in the production of head यानि अब वो head produce करेगी ज्यादा और shoe import करेगी तो वो क्या करेगी कि जितनी resources उसने production of shoes में लगाए हुए थे वो resources ये in the production of heads कर देगी तो head का production पहले 40 था वो बढ़कर 50 हो गया तू के हिसाब से ठीक है और सारा का सारा जितना भी था इदर लगा दिया तो shoe उसको produce करने की अब जरूरत नहीं है यानि अब जो production है country A के अंदर वो 50 heads और zero shoe produce कर रही है बी country B जो है उस comparative advantage in the production of shoes ठीक है तो उसने क्या किया किया कि इस में से कुछ resources जो है वो shift कर दी इंदी production of shoes यानि अब उसको जहरे वो comparative advantage है तुन नहीं का मैं यह ज्यादा produce करूँ यह थोड़ा करूँ क्योंके बागी तो मैं इंपोर्ट कर लूँगी अब जो production हुआ international trade शूरू होने के बाद वो country B ने दो head और 42 shoes produce कि अब exchange शुरू होता है trade शुरू होती है ठीक है trade में क्या किया क्योंकि prices हमारे सेम हमने price सेम लिए दूनों के head और pair of shoes के price सेम है तो जितना हम export करेंगे उतना ही हमें import मिलेगा उसमे price सेम है न तो जो country A है वोसने nine heads export किये country B को और country B ने उतना ही get कर लिए country B को मिल गए वो get कर लिए इसी तरह से country B जो है वो advantages in shoe में तो country B जो है वो shoe export करेगी और वो import कर लेगी country A यानि nine give nine get nine give nine get यह export import हो रहा है नो दिये नो लिये नो दिये नो लिये ठीक है अब यह लेने के बाद अब यहां nine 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 हमारे पास जो export import quantity वो आ गई अब हम देखते हैं के consumption कहां पर पहुंचा ठीक है अब आप देखिए यहां पर production कितना किया गया था 50 50 में से नो जो है वो export कर दिया गया 50 में से नो गया 41 अब 41 consume कर रही है कितना फट गया सबसे पहले जब हम trade नहीं कर रहे थे तो दूस पहले अब यह nine आ गए तो यहां हमारे पास हमने प्रेडियूस एक भी नहीं किया था लेकिन गैट नहीं हमने nine जो है वो import किये तो हमारा consumption nine ही का है वो जब consumption nine का है हमारा तो हम compare करें पहले वाले से जब trade नहीं करते थे तो पांच था अब वो nine हो गया nine minus five four यानि जब trade नहीं कर रहे थे तो यह consumption था ट्रेड जब international trade हुआ तो हमारा consumption भी बढ़ गया क्योंकि standard of living बढ़ता है income बढ़ती है तो लोग ज्यादा consume करते तो हमारा consumption भी इस हसाब से बढ़ गया इधर आजाएए अब यही सिस्टम है सिर्फ में डारेक बता रहा हूं ट्रेड से जब जब international trade नहीं था तो दस हैट consume कर रही थी country भी अब 11 क्योंकि दो प्रोड्यूस किये इसने और 9 इंपोर्ट कर लिए 11 हो गए 11 पहले 10 था अब 11 हो गया एक इसमें जयाती हुए एक गाजाफा हुआ हुआ है एक इंक्रीज कर गया और इसी तरीके से यह पहले 30 थे फिर इसने 42 प्रो एक्सपोर्ट कर दिये बचे कितने 33 33 इसने consume किये पहले कितना consumption 30 अब हो गया 33 तो plus 3 इस तरीके से अगर आप देखिए तो जो gain है यह पूरा international trade के बाद आया है इसी को कहते है gains from trade gains from trade का सिर्फ यही मतलब नहीं होता कि हम international trade कर रहे हैं कमाई कर रहे है gains from trade का मतलब यह होता है कि जो production और consumption हम पहले कर रहे थे international trade के बाद हमारा अपना consumption भी उससे ज्यादा हो जाता है ठीक है इसी चीज़ को समझने के लिए एक मैं figure और बनाता हूं हम figure से और समझेंगे तो यह चीज़ और के लिए होगी तो मैं figure बना लूँ फिर शुरू करते हैं ठीक है तो चलिए मैं figure बना ली है ठीक है अभी मैंने यह अधूरी figure बनाई है जैसे मैं समझाता जाओंगा तो इस पर लाइन बनाता जाओंगा इसलिए कि यह figure सही से समझ सकें जो टेबिल है वो मैंने कुछ टेबिल रफली छोटी सी है किदर बनाई है और जो बहुत शुरू में हमने बनाई थी जहां पर हमने दिखा था कंट्री यह और भी का production possibility कर कहां होगा वो टेबिल मैंने यहां बनाई अब देखिए यह figure आपकी कह रही है यह जो रेड़ वाला है यह country A का PPF है production possibility frontier वो याद की जो शुरू में हमने टेबिल बनाई थी कि country A जो है वो 50 heads यह heads है और यह shoes है 50 heads बना सकती है यह 25 shoes तो 50 head यह 25 shoes यह बनाएगी और any combination on this curve कोई भी combination वो ले सकती है उसके budget line के अंदर है इसी तरीके से blue वाली line जो है यह country B की है B क्या है यह तो 30 heads बना सकती है यह 45 shoes और any combination on this curve इन दोनों के बीच में कोई भी combination वो ले सकती है ठीक है यह line red वाली कहां जा रही है और blue वाली कहां जा रही है समझ में आती है stable का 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 अब आप यहां से देखिए यहां यह table मैंने क्या बनाई है समझ यह यह है और यह B है B T before trade consumption और after trade consumption मैंने short में लिख लिए इसकी जूरत नहीं थी क्योंकि यह मैं पहले समझा चुका हूं इसको लेकिन सिर्फ क्योंकि हम क्या काम कर रहे हैं इससे आपकी समझ में जल्दी आ कंट्री एने डिसाइड किया था कि वह 50 हैट प्रोड्यूस कर रही थी और 5 शूज प्रोड़क्शन एंड कंजम्शन यानि 40 & 540 का 30 50 के बीच में 40 कम सम्वेर ऐल्स है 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 ठीक है और इससे हम नीचे चले जाएंगी यह हो गया 5 और यह आ गया 40 ठीक है यह कंजम्शन निकल कर आया बिफोर प्रेड कंट्री एका और इसी तरीघे से कंट्री बी का लीजिए वह कह रही कंट्री बी जो है प्रोड्यूस कर रही थी टैन है एंट थर्टी आ च्बी शूज तो 100 हैट्स कहां जाएंगे यहां जाएंगों का 1510 यहां जाएगा यहां कहीं और यह आगे आपका 30, 30, 25, 30 और यह 10 ठीक है यहां तक बात समझ में आ रही है यह हम simply हमने कहा है कि बिफोर ट्रेड जो है वह 40 हेट और 5 शूस कंजम्शन था कंट्री एका 30 शूस और 10 हेट कंजम्शन था कंट्री बीका अब हम कह रहे हैं किसाब इनमें ट्रेड स्टार्ट हो गया ट्रेड चालू हो गया दोनोंने प्राइस फिक्स की अपनी अपॉरचुनिटी कॉस के हिसाब से और दोनों में ट्रेट शुरू हो गया अब जब ट्रेड हुआ तो उनका कंजम्शन बढ़ गया कितना कंजम्शन हो गया आफ्टर ट्रेड कंट्री एक कंजम्शन हो गया 41 एन 941 यहां कहीं होगा यह फाइब तो 9 कहीं आ आएगा यहां ठीक है अब अगर आप इस लाइन को मिलाएंगे को मैं फ्री हैंड बना रहा हूं तो थोड़ी टेडी मेंडी लाइन आएगी यह पॉइंट ठीक है यह वाला पॉइंट आएगा यह 41 हो गया और यह आपका आप नाइन ठीक है 41 और 9 9 शूज और 41 हैट हमने चुरू में क्या बात कही थी गेंस फ्रॉम ट्रेड क्या है जब कोई भी कंट्री अपने प्रोड़क्शन पॉसिबिलिटी कर्व चें ऊपर जाकर कंजिूंब करे और य सीज चीज कंट्री 5 की प्रोड़क्शन पॉसिबिलिटी कवसे ऊपर चला गया ठीक है तो यह जो portion है यह gains from trade है for country A, इसी तरह से आप country B को ले लीजे, अब वो कितना कर रही है, country B जो कर रही है, वो 10 और 30 पहले था, अब उसके जो head से वो 11 हो गए, 11 को यहां आ जाएगा, ठीक है, और 33 हो गए उसके shoes, यहां कहीं होगा, ठीक है, अब अगर आप इसको लें यहां आ रहा है, इस case में भी आप देखिए, जो country B का consumption है, वो इस line से उपर चला गया, तो यह जो portion है, यह gains from trade है for country A, और यह जो है, यह है for country B, ठीक है, यही gains from trade है दोनों countries का, यही हम इससे समझना चाह रहे हैं, कि जब, बस summarize कर रहा हूं थोड़ी से words में, जब कोई दो country आपस में trade करती हैं, तो उनके अंदर specialization हो जाता है, वो specialization पे काम करती हैं, एक country एक product पे specialize होती है, दूसरी country किसी दूसरी product में specialize होती है, तो वो यह कहती हैं, कि अगर इस product में हमेरा specialization है, हमारे opportunity cost कम है, तो हम इसको produce करेंगे, दूसरी country में दूसरे की opportunity cost कम है, वो produce करेंगे, और दोने एक दूसरे से हम production को आदान परदान कर लेंगे, एक दूसरे से exchange कर लेंगे, उससे क्या होगा, जो हमारा पहले consumption था, हमारा consumption, अपना domestic consumption भी उससे ज consumption बढ़ जाता है, क्यों? क्यों कि international trade से country के अंदर development होता है, ठीक है? तो मुझे उमीद है, समझ में आया होगा, कोई problem होगा, तो मुझे comment box में बताईएगा, इस वीडियो में बतना ही, थैंकि सर्वाइब,